जय हिंद स्टूडेंट्स, आज लेकर आई हूँ एक बिल्कुल फ्रेश टॉपिक जो कि होने वाला है genetics और यहाँ पे हम कवर करेंगे genetics के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, हेरिडिटी को, एवोल्यूशन को, चार्ल्स डार्विन के जो मेजर पॉइंट्स थे जो उन्होंने बताए थे उनको हम देखेंगे, मेंडल के जो एक्सपेरिमेंट्स थे हम उनको समझेंगे, उनसे कौन से कंक्लूजन्स आए थे उन चीज़ों को हम समझेंगे। सारे इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स जो हैं हमारे एग्जाम के हिसाब से उन सबको आज हम कवर करने वाले हैं। थोड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है ये टॉपिक अंडरस्टैंडिंग के बेसिस से भी, तो आप सब लोग इसमें ध्यान से अपना पूरा फोकस बनाकर रखिएगा स्टार्टिंग से लेकर एंड तक। तो सबसे पहले देखते हैं कि हम पढ़ने क्या वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आज का पहला टॉपिक होगा हमारा हेरिडिटी। हेरिडिटी को समझेंगे, इनहेरिटेंस को समझेंगे, हेरिडिटी एंड इनहेरिटेंस। उसके बाद में हम देखेंगे मेंडल के एक्सपेरिमेंट्स। उसके बाद में हम कवर करेंगे एवोल्यूशन के कंसेप्ट को, और आखिरी में देखेंगे फॉसिल्स क्या होते हैं। इंपॉर्टेंट फॉसिल की भी हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं हमारे इस वेरी इंटरेस्टिंग टॉपिक की। सबसे पहले सबसे पहले आता है हमारा genetics का डेफिनेशन। बेटा genetics होता क्या है? अब देखो, तुम लोग अपने पेरेंट्स जैसे दिखते हो, यानी कि तुम लोगों में बहुत सारे कैरेक्टर्स ऐसे हैं जो तुम्हारे पेरेंट्स से इनहेरिट होकर आए हैं। वो कैरेक्टर्स जो इनहेरिट होकर आते हैं एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक, उनको हम हेरिटेबल कैरेक्टर्स बोलते हैं, जो कैरेक्टर्स इनहेरिट हुए हैं। ठीक है, अब इसी की स्टडी को बेटा हम बोलने वाले हैं genetics. क्या बोलने वाले हैं बेटा? Genetics, यानी कि study of all the heredity and variation of inherited characters. इन्हीं इनहेरिटेड कैरेक्टर्स की जो पूरी की पूरी स्टडी है, जो पूरे वेरिएशंस इसमें आते हैं, इसी को हमने बोला है बेटा genetics. अब genetics में हम लोग आगे देखने वाले हैं जो मेंडल हैं उनके एक्सपेरिमेंट्स क्या रहे थे। सबसे पहले तो मैंने तुम लोगों को ये बताया था कि जो डीएनए होता है उसमें 99.9% डीएनए हमारा जंक डीएनए होता है, जो ज़्यादा किसी काम का नहीं होता है, लेकिन वो जो 0.1% डीएनए था वही हमारा रिस्पॉन्सिबल होता है सारे के सारे फंक्शंस के लिए ऑर्डर देने के। वही बताता है कौन से प्रोटीन सिंथेसाइज करना है, और उसको बेटा उस पोर्शन को हम बोलते हैं जीन। वो part of the DNA that is responsible for telling कि कौन से अब प्रोटीन्स का फॉर्मेशन करना है, कौन से फंक्शंस हो रहे हैं, उनको हमने बोला है जीन। तो यहाँ पे देखते हैं, genes are the functional units of heredity. अब क्या हो रहा है, डीएनए एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक जा रहा है कैरेक्टर्स को लेकर। अब डीएनए का पोर्शन जो कि इंपॉर्टेंट है, जो कि सारे के सारे फंक्शंस कर रहा है, वो तो जीन है। यानी कि हमारे जो जीन्स होते हैं बेटा, यानी कि जो हमारे जीन्स होते हैं वही हमारे फंक्शनल यूनिट्स होते हैं हेरिडिटी के, that transfer characteristics from parents to the offspring. Genes are short stretches of DNA that code for specific proteins. यहाँ तक सब कुछ क्लियर होना चाहिए। क्या बताया है, डीएनए जो है वो कैरेक्टर्स को इनहेरिट करता है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन। ठीक है मैम। अब जो जीन्स होते हैं वो डीएनए का वो पार्ट होते हैं जो एक्चुअली इंफॉर्मेशन लेकर जा रहे हैं, इसीलिए इन्हें बोला है फंक्शनल यूनिट्स ऑफ हेरिडिटी। ठीक है, यहाँ तक क्लियर होना चाहिए। अब हेरिडिटी क्या है? Heredity refers to the passing of characters from one generation another, मतलब कैरेक्टर्स का एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जाना ही हेरिडिटी है। इनहेरिटेबल कैरेक्टर्स जो होते हैं उनका जो वेरिएशन होता है उसकी स्टडी को हमने genetics बोला, और जो जीन्स होते हैं वो वो पार्ट ऑफ द डीएनए होते हैं जो कि इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को कैरी करते हैं। ये हमें समझ में आना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम देखने वाले हैं मेंडल्स का एक्सपेरिमेंट और उन्होंने जो एक्सपेरिमेंट के थ्रू बताए इनहेरिटेंस के लॉज। अब देखो क्या हो रहा है, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में कैरेक्टरिस्टिक्स जा रहे हैं, राइट। अब इन कैरेक्टरिस्टिक्स के जाने के कुछ लॉज होते हैं, कुछ नियम होते हैं जिनको हमें देखना पड़ता है। सबसे पहले ग्रेगोर जोहान मेंडल, ये एक साइंटिस्ट थे जिनको बोला जाता है बेटा फादर ऑफ genetics. क्यों बोला जाता है? क्योंकि इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था एक पी प्लांट के ऊपर और इन्होंने पी प्लांट के ऊपर एक्सपेरिमेंट करके उन लॉज को बताया था जो लॉज गवर्न कर रहे हैं हमारी इनहेरिटेंस की प्रोसेस को, जो लॉज बता रहे हैं कि हमारी इनहेरिटेंस की अगर प्रोसेस हो रही है तो वो हो किस तरह से रही है, कौन सी चीज़ें रिस्पॉन्सिबल हैं, कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं, ये इन्होंने बताया कौन से प्लांट के ऊपर स्टडी करके, पी प्लांट के ऊपर स्टडी करके। इसीलिए इनको बोला जाता है फादर ऑफ genetics और इन्हीं ने नींव रखी थी हमारी मॉडर्न genetics. ये चीज हम लोगों को याद रखनी है। हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? सर ग्रेगोर जोहान मेंडल। किसके ऊपर काम किया? पी प्लांट के ऊपर, गार्डन पी प्लांट के उन-, अ, ऊपर इन्होंने काम किया और इसीलिए इनको बोला जाता है फादर ऑफ genetics, क्योंकि इन्होंने बताए थे कुछ लॉज ऑफ इनहेरिटेंस। यहाँ तक क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अब हम देखने वाले हैं हमारे मेंडल ने जो भी क्रॉसेस किए थे उनको। अब ये क्रॉसेस क्या होते हैं ये समझने से पहले हमें ये चीज़ समझनी है कि जो हमारे जीन्स होते हैं बेटा, वो जीन्स पेयर में जाते हैं। जैसे सपोज हम लोगों ने एक कैरेक्टरिस्टिक लिया, जैसे मेंडल ने कोई एक कैरेक्टरिस्टिक उठाया, जैसे कि हाइट ऑफ द प्लांट।
ठीक है, हाइट ऑफ द प्लांट कैसी हो सकती है? दो प्रकार की हो सकती है, एक हो सकती है बेटा टॉल और एक हो सकती है ड्वार्फ। ठीक है, एक लंबा प्लांट हो सकता है, एक छोटा प्लांट हो सकता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्लांट्स हो सकते हैं। अब हर एक ऑर्गेनिज्म में जो कि सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है उसमें जीन्स के कॉपीज होते हैं। इसको टॉल को हमने बताया टी से, ड्वार्फ को बताया हमने स्मॉल टी से। ठीक है, अब कोई भी ऑर्गेनिज्म जो कि सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग होता है उसमें जीन्स के बेटा कॉपीज होते हैं, जैसे टी टी हो गया या फिर टी स्मॉल टी हो गया या फिर स्मॉल टी स्मॉल टी हो गया, ये जीन्स के कुछ कॉपीज होते हैं हर ऑर्गेनिज्म में। और फिर इन्हीं में से देखो, जैसे अगर सपोज स्मॉल टी है स्मॉल टी है तो ये दोनों अलग-अलग हो जाएंगे और फिर यही जो सामने वाला ऑर्गेनिज्म है उसके गैमीट से जाकर क्रॉस करेंगे। अब ये जो जीन्स जो कॉपीज में जा रहे हैं इनके एक एक वेरिएंट को हमने बोला है अलील। वापस समझाती हूँ, ध्यान से सुनो। मैंने क्या बोला, जो जीन्स होते हैं ना वो कॉपी के फॉर्म में जाते हैं। ठीक है, सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग सारे ऑर्गेनिज्म में जो जीन्स प्रेजेंट होते हैं वो in the form of copies present होते हैं, जैसे टी टी हो गया, कैपिटल टी स्मॉल टी हो गया, इस तरह से कॉपीज में जा रहे हैं। अब ये जो दो अलग-अलग वेरिएंट्स हमें देखने को मिल रहे हैं ना एक ही ऑर्गेनिज्म में, इनको हमने बोला है अलील्स। ये एक अलील हो गया और ये एक अलील हो गया। टोटल क्या है, जीन की कॉपी है जो कि रिस्पॉन्सिबल है हमारे सामने वाले ऑर्गेनिज्म के साथ में फ्यूज करके नया ऑर्गेनिज्म बनाने के लिए। ठीक है, सपोज हम यहाँ पे देखते हैं, ये एक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, जिसमें इस तरह से कॉपी है, और एक ऑर्गेनिज्म ऐसा है जिसमें स्मॉल टी स्मॉल टी है। अगर इन दोनों को हमने क्रॉस करवाया, इन दोनों का अगर हमने क्रॉस करवा के रिप्रोडक्शन करवाया तो किस तरह से होगा, ये टी अलग हो जाएगा, ये टी अलग हो जाएगा, ये टी अलग हो जाएगा और ये स्मॉल टी अलग हो जाएगा। फिर इनके कॉम्बिनेशंस बनेंगे बेटा, कैपिटल टी स्मॉल टी, इनका कॉम्बिनेशन, इनका कॉम्बिनेशन, इसका कॉम्बिनेशन, इसका कॉम्बिनेशन, क्या बन जाएगा, capital T small T capital T small T capital T small T capital T small T. इस तरह से हमारा बन जाएगा F one generation. F one का मतलब क्या है मैम, फर्स्ट जनरेशन। ठीक है, अब इसी में से अगर मैं किसी दो को उठा के फिर से क्रॉस करवाऊंगी तो उसको बेटा हम बोलेंगे एफ टू जनरेशन। क्या बताया मैंने, मेंडल ने कोई पर्टिकुलर एक कैरेक्टरिस्टिक उठाई, हर एक ऑर्गेनिज्म जो कि सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है उसमें जीन्स के दो कॉपीज होते हैं, हर एक वेरिएंट को हमने बोला है अलील। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब इन्हीं दो ऑर्गेनिजम्स को हमने क्रॉस करवाया है, क्रॉस करवाने के बाद में जो पहला जनरेशन आता है उसको हम बोलते हैं एफ वन जनरेशन, जो दूसरा जनरेशन आता है उसको हम बोलते हैं एफ टू जनरेशन। अब मेंडल ने क्या किया, मेंडल ने सबसे पहले किया बेटा mono hybrid cross. Mono hybrid cross का मतलब मोनो, मोनो का मतलब सिंगल, मतलब उन्होंने उठाया सिर्फ एक कैरेक्टरिस्टिक। ठीक है, एक कैरेक्टरिस्टिक को उठा के उन्होंने स्टडी किया प्लांट्स को क्रॉस करवा के।
अब जब उनने स्टडी किया तब उसको हमने बोला मोनोहाइब्रिड क्रॉस देखते हैं when only one character is considered, सिर्फ एक कैरेक्टरिस्टिक को कंसिडर किया है तब then such a cross is known as monohybrid cross. बिल्कुल, अब इसमें क्या हुआ है देखो, इन्होंने प्योर प्लांट्स उठाए, प्योर मतलब जिसमें कि एक ही टाइप के है, टॉल टॉल एक ही टाइप की कॉपी है एलील्स, ठीक है। प्योर प्लांट्स को इन्होंने क्रॉस करवाया। तो एफ वन जनरेशन में हम लोगों को क्या मिला? एफ वन जनरेशन में हम लोगों को कॉम्बिनेशंस मिले कुछ इस प्रकार से, ठीक है। उसके बाद में जब इन्होंने इसी को वापस क्रॉस करवाया, इनमें से इन्हीं दो को क्रॉस करवाया, तब उन्हें क्या कॉम्बिनेशंस मिले? उनको चार कॉम्बिनेशन। एक तो मिला कैपिटल टी कैपिटल टी, एक कैपिटल टी स्मॉल टी, एक कैपिटल टी स्मॉल टी और एक स्मॉल टी स्मॉल टी। अब ये जो रिजल्ट है इसको पढ़ने से पहले हमें एक और चीज़ पढ़नी ज़रूरी है। ये हमारा एफ टू जनरेशन है। अब इसको पढ़ने से पहले कि ये क्या रिजल्ट था, इसको कॉम्प्रिहेंड करने से पहले एक और चीज़ हम समझेंगे, वो होता है बेटा डोमिनेंट और रिसेसिव का कंसेप्ट, ठीक है। देखो हर एक चीज़ को क्लियर करते हुए बेटा, एक होता है डोमिनेंट और एक होता है रिसेसिव। अब क्या हुआ, हम लोगों ने हमारा प्लांट का हाइट को एज अ कैरेक्टर उठाया, ठीक है, उसमें एक टॉल था एक ड्वार्फ था, तो बेटा एक उनमें से ऐसा होगा जो कि डोमिनेंट होगा। डोमिनेंट का मतलब क्या, जब भी वो मौजूद होगा तब रिसेसिव वाले को वो आने ही नहीं देगा, हमेशा वो ही प्रोमिनेंट रहेगा, वही दादा बन के रहेगा कि भैया अगर मैं एक भी हूँ, अगर मैं एक भी हूं तो मैं तुम्हें आने नहीं दूंगा। यानी कि अगर कैपिटल टी कैपिटल टी है तो तो ये टॉल होगा ही हंड्रेड परसेंट, लेकिन अगर कैपिटल टी स्मॉल टी है, अगर एक भी कैपिटल टी है तो वो छोटे वाले को आने नहीं देगा, तब भी ये टॉल ही होगा। इसका मतलब ये डोमिनेंट है, इसका दबाव बना हुआ है रिसेसिव वाले पे, अगर एक बार भी ये मौजूद होगा तो ये रिसेसिव वाले को आने नहीं देगा। और अगर स्मॉल टी स्मॉल टी है, अगर ये है ही नहीं, सिर्फ उस केस में रिसेसिव वाला आ पाएगा और सिर्फ इसी केस में हमारा ड्वार्फ प्लांट हमें देखने को मिलेगा। यानी कि अगर हम बात करें किसी भी कैरेक्टरिस्टिक की तो वहां पे बेटा दो प्रकार के हम लोगों को ट्रेट्स देखने को मिल रहे हैं, एक होता है डोमिनेंट और एक होता है हमारा रिसेसिव। जो डोमिनेंट वाला होता है वो दबाव बना के रखता है कि अगर मैं प्रेजेंट हूं तो रिसेसिव वाले को तो मैं नहीं आने दूंगा। इसका मतलब कैपिटल टी कैपिटल टी तो हमेशा टॉल होगा ही, कैपिटल टी स्मॉल टी में भी ये रिसेसिव वाले को नहीं आने देगा, अपना ही दबदबा बना के रखेगा, यहाँ पे भी टॉल आएगा। यानी कि अगर हम जाएं हमारे क्रॉस की तरफ तो हमारा रिजल्ट पहला वाला, पहले वाले का रिजल्ट आया tall, capital T small T ये भी टॉल, ये कैपिटल टी स्मॉल टी ये भी टॉल, सिर्फ इस वाले केस में आएगा ड्वार्फ। यानी कि हमारे पास में आए तीन टॉल और एक ड्वार्फ। यानी कि हमारे पास रेशियो क्या आया बेटा? हमारे पास रेशियो आया है थ्री इज टू वन और इसी को हम लोगों ने बोला है मोनोहाइब्रिड मोनोहाइब्रिड क्रॉस का रेशियो। ये चीज हमें ध्यान रखनी है। क्या पढ़ा हम लोगों ने? हम लोगों ने पढ़ा मोनोहाइब्रिड क्रॉस, ठीक है। यहाँ पे हम लोग रेशियो देख रहे हैं थ्री इज टू वन का। कौन सी जनरेशन में? जब भी कोई क्रॉस होगा उसका हमें जो रेशियो देखना है वो देखना होता है हमें एफ टू जनरेशन में। रेशियो आया है हमारा three is to one, three tall और one dwarf, therefore three is to one is the ratio for monohybrid cross. Question आएगा मेंडल के एक्सपेरिमेंट में जो मोनोहाइब्रिड क्रॉस था उसका रेशियो कितना था, हम आंसर लिख कर आएंगे थ्री इज टू वन। यहां तक क्लियर होना चाहिए सब लोगों को। पढ़ते हैं एक बार क्या लिखा हुआ है। Three is to one is the monohybrid ratio double star, ठीक है। एक बार इसको ध्यान से पढ़ो और समझो कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। The ratio of characters arising out of this cross at F2 generation is called the monohybrid ratio. मैंने बताया है F2 generation में ही हम रेशियो देखेंगे और वो आया है हमारा three is to one. Here the height of the plant is considered at a time. यहाँ पे हम सिर्फ एक ही कैरेक्टरिस्टिक को देख रहे हैं जो कि हमारा हो रहा है हाइट ऑफ द प्लांट, ठीक है। मोनोहाइब्रिड क्रॉस हम लोगों को क्लियर है। अब, अब क्या हो रहा है, देखो ये हमारा मोनोहाइब्रिड क्रॉस का एक डायग्राम बना हुआ है, एक बार फटाफट से इसको भी समझ लेते हैं। पेरेंटल, पेरेंटल यानी कि जो हमने स्टार्टिंग में जो पेरेंट्स लिए हैं क्रॉस करवाने के लिए वो थे, एक टॉल था एक ड्वार्फ था, ठीक है, एक कैपिटल टी कैपिटल टी कैप और स्मॉल टी स्मॉल टी। इससे जो हमारा एफ वन जनरेशन बना उसमें सारे टॉल बने थे क्योंकि सारे टी टी के कॉम्बिनेशंस बने थे, कैपिटल टी स्मॉल टी। अब जब इनका वापस सेल्फिंग कराया यानी कि इन लोगों को एक दूसरे से क्रॉस करवाया, तब जो हमारा एफ टू जनरेशन आ रहा है बेटा उसमें तीन टॉल और एक ड्वार्फ आया था, giving us the ratio of three is to one, यानी कि हमारे मोनोहाइब्रिड क्रॉस का रेशियो हो जाता है टू वन। इससे हमें सिर्फ ये चीज याद रखनी, ठीक है, ध्यान से देखो एक बार। चलो अब, अब आ जाता है हमारा जीन्स एंड अलील्स जो मैं आपको समझा चुकी हूँ। एक बार इसको पढ़ते हैं कि क्या लिखा हुआ है।
This led Mendel to propose that two copies of factors now called as genes, दो कॉपीज जाती हैं हर एक ऑर्गेनिज्म में, मैंने आपको ये बताया था। Controlling traits are present in sexually reproducing organism. सारे, अ, दो कॉपीज जाएँगे, भले वो कैपिटल टी स्मॉल टी हो, भले वो कैपिटल टी स्मॉल टी हो, भले वो स्मॉल टी स्मॉल टी हो, ठीक है। These two may be identical, यानी कि capital T capital T small T small T, और may be different depending upon the parentage. Different भी हो सकता है, कैपिटल टी स्मॉल टी भी हो सकता है। Each one is known as allele. इनका जो भी वेरिएंट है, एक अगर सपोज टी टी है तो ये एक अलील हो गया और ये एक अलील हो गया, दोनों को एक एक अलील बोला गया है। हमेशा जो फैक्टर्स हैं जिनको यहाँ पे हमने जीन बोला है वो कॉपीज में जाएँगे, कॉपीज आइडेंटिकल भी हो सकती हैं, डिफरेंट भी हो सकती हैं। हर एक वेरिएंट को हमने बोला है अलील। यहाँ तक एकदम क्लियर होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। देखो डोमिनेंट ट्रेट की भी हम लोगों ने बात की थी कि वो जो दबदबा बना के रखता है, अगर एक भी अलील हमारा डोमिनेंट ट्रेट का है तो पूरा का पूरा कैरेक्टरिस्टिक हमारे डोमिनेंट ट्रेट का ही आएगा। पढ़ते हैं एक एक लाइन को। The traits that express themselves in an organism in every possible combination and can be seen are known as dominant traits. यानी कि हर पॉसिबल कॉम्बिनेशन जहां पे कोई एक अलील भी हमारा डोमिनेंट होगा वहां पे हमें ये देखने को मिलेगा ही, ठीक है। इन मेंडल्स एक्सपेरिमेंट जो हमने अभी देखा, we can see that the tall trait in pea plants tends to express more. Three is to one का रेशो था ना, ज-, मतलब कि ज्यादा कौन हमें देखने को मिला, जो डोमिनेंट वाला था वो। Therefore, the tall trait of the plant is said to be dominant over the short trait. यानी कि जो ज्यादा देखने को मिल रहा है उसी को हमने बोला है डोमिनेंट ट्रेट, ठीक है। चलो अब, अब आ जाता है हमारे रिसेसिव ट्रेट, जिनको हम बोलते हैं पुनरावर्ती लक्षण। अब रिसेसिव ट्रेट्स क्या होते हैं? रिसेसिव ट्रेट्स जो दब कर रहते हैं, जो सिर्फ तभी एक्सप्रेस हो पाते हैं जब वो अकेले हों। डोमिनेंट की प्रेजेंस में ये कभी एक्सप्रेस नहीं हो पाते हैं और कम देखने को मिलते हैं। देखते हैं, a trait which is not expressed in the presence of dominant allele is known as recessive. बिल्कुल, सो रिसेसिव कैरेक्टर और a trait is present in an organism but can not be seen if a dominant allele exist. देखने को नहीं मिलेगा अगर कोई भी डोमिनेंट अलील साथ में मौजूद होगा। अलील्स और जीन्स का कंसेप्ट हमें समझ में आ गया, डोमिनेंट ट्रेट और रिसेसिव ट्रेट का भी कंसेप्ट हमें समझ में आ गया है। हम लोगों ने मोनो हाइब्रिड क्रॉस को भी समझ लिया है, three is to one ratio आया था, ये भी हमें याद हो चुका है। अब लॉ ऑफ डोमिनेंस, बेटा क्या हुआ था, मेंडल ने जब एक्सपेरिमेंट्स किए थे उनके, तब उन्होंने बताए थे हम लोगों को तीन लॉज।
वो लॉज जो कि गाइड कर रहे थे हमारी पूरी की पूरी इनहेरिटेंस की प्रोसेस को। एक लॉ आ जाता है हमारा लॉ ऑफ डोमिनेंस। ये क्या बोलता है ये समझते हैं। Some alleles are dominant while others are recessive. Simple, जो हमने डोमिनेंट और रिसेसिव का कंसेप्ट समझा है वही है ये। लॉ ऑफ डोमिनेंस का मतलब कुछ डोमिनेंट कैरेक्टर्स भी रहेंगे, कुछ रिसेसिव कैरेक्टर्स भी रहेंगे, ठीक है। डोमिनेंट वाला ज्यादा दिखेगा, ठीक है। An organism with at least one dominant allele displays the effect irrespective of the presence of the respective recessive one. ये चीज हम लोगों ने क्लियर कर ली थी जब हम लोगों ने पढ़ा था डोमिनेंट और रिसेसिव ट्रेट। क्या बताता है ये लॉ? सिर्फ एक चीज की एक डोमिनेंट अलील होगा, एक डोमिनेंट ट्रेट होगा और एक रिसेसिव ट्रेट होगा। एक भी अगर डोमिनेंट अलील मौजूद हुआ तो सिर्फ उसी का कैरेक्टर आएगा, रिसेसिव वाले का नहीं आएगा। बस इतना ही सिंपल है, कुछ नई चीज इसमें नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया प्रभाविता का नियम, नियम जिसको हमने बोला है लॉ ऑफ डोमिनेंस। अब आ जाता है हमारा एक और लॉ जो कि हो जाता है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। अब ये क्या बोलता है एक बार पढ़ते हैं, फिर एक एक हम वर्ड को समझेंगे, ठीक है। During gamete formation the alleles for each gene segregate from each other such that each gamete formed carries one allele for gene. क्या मतलब है? जब कोई भी ऑर्गेनिज्म है, सपोज ये दोनों ऑर्गेनिजम्स को हम क्रॉस करने, तब गैमीट के फॉर्मेशन के टाइम पे जब हमारा गैमीट बनता है और नया ऑर्गेनिज्म बनाने वाला है, इन दोनों में से दोनों दोनों तो आ नहीं जाएंगे, नहीं तो आने वाले में तो चार हो जाएंगे, हमें तो दो ही चाहिए, तब ये अलग-अलग हो जाते हैं, सेग्रीगेट हो जाते हैं, ठीक है। जब गैमीट बन रहा होता है, जब जर्म सेल बन रहा होता है, तब ये अलग-अलग हो जाते हैं और फिर इन सब का हम अलग-अलग कॉम्बिनेशंस बना के एक गैमीट बनाते हैं। यही लिखा हुआ है हमारे लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में कि ये सेग्रीगेट हो जाते हैं, एक दूसरे से अलग-अलग हो जाते हैं जब गैमीट बनना होता है, जब जर्म सेल बनना होता है, और फ्यूज करके बना लेते हैं हमारा नया जनरेशन। क्या यहां तक क्लियर होना चाहिए? एक बार पढ़ो क्या लिखा हुआ है law of segregation. During gamete formation, वही बताया, गैमीट फॉर्म हो रहे हैं। The alleles for each gene segregate from each other. ये अलील है, एक एक को हमने अलील बोला था, ये एक दूसरे से सेग्रीगेट हो रहा है। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में कौन सेग्रीगेट हो रहा है बेटा? अलील सेग्रीगेट हो रहे हैं एक से, और यही गैमीट जब बनाते हैं तब एक ही अलील को कैरी करते हैं एक जीन के लिए, ठीक है। मतलब अलील्स अलग-अलग हो गए, फिर उनके कॉम्बिनेशंस बन जाते हैं और हमारा नया जनरेशन आगे फिर बनता है।
ये हो गया हमारा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। इतना इजी से था, कुछ भी नहीं था, इसी से तो हमने क्रॉस किया था, ठीक है। दो लॉज तो हमने पढ़ ही लिए। अब तीसरे लॉ को पढ़ेंगे हम इसके बाद में, जो कि है हमारा डाई हाइब्रिड क्रॉस। अब जब हम लोगों ने पढ़ा था बेटा मोनो हाइब्रिड क्रॉस, तब हम लोगों ने सिर्फ एक ही कैरेक्टर की स्टडी की थी, ठीक है। डाई हाइब्रिड में हम दो कैरेक्टर्स की स्टडी करेंगे, इतना इजी है। मोनो मतलब सिंगल, डाई मतलब दो, तो डाई हाइब्रिड क्रॉस में हम करने वाले हैं यहाँ पे दो कैरेक्टर्स स्टडी। अब वो किस तरह से होती है, उसमें क्या रेशियो आता है, इस चीज को यहाँ पे हम समझने वाले पढ़ते हैं एक एक पॉइंट को। When two characters are considered while crossing two organisms, then such a cross is known as dihybrid cross. बिल्कुल, जब दो कैरेक्टर्स की स्टडी कर रहे हैं तब the ratio of characters arising out of this cross at F2 generation, यहाँ पे भी हम F2 generation में जो भी हमारा रेशियो आएगा उसको कंसिडर यहाँ पे करेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हमने एक शेप को देख लिया कि वो राउंड है कि रिंकल्ड है, और साथ में हम लोगों ने कलर देख लिया कि वो ग्रीन है कि येलो है, इन दोनों अगर कैरेक्टर्स को कंबाइन करेंगे तो हमारा जो F2 generation में जो रेशियो आएगा उसको हम बोल देंगे हमारे डाई हाइब्रिड क्रॉस का रेशियो। क्रॉस करके देखते हैं, चलो आ जाओ। देखो यहाँ पे, यहाँ पे हम लोगों ने सपोज इस वाले डायग्राम में हम लोगों ने ले रखा है कलर, कलर जो कि है पर्पल या फिर वाइट, और हम लोगों ने साथ में ले रखा है टॉल है या फिर शॉर्ट है। अगर इनका हम क्रॉस करते हैं तो अल्टीमेटली हमारा रेशियो आता है nine is to three is to three is to one, ठीक है। नाइन हमें ऐसे मिलेंगे जो कि होंगे टॉल एंड पर्पल, थ्री हमें ऐसे मिलेंगे जो कि होंगे टॉल एंड वाइट, थ्री ऐसे जो शो होंगे शॉर्ट पर्पल, और एक ऐसा होगा जो कि होगा हमारा short and white. Therefore we can say कि हमारा जो रेशियो होने वाला है डाई हाइब्रिड क्रॉस का एट द एफ टू जनरेशन वो हो जाएगा nine is to three is to three is to one. बस इतना सा ही हमें याद रखना है, यही लिखा हुआ है यहाँ पे nine is to three one is the dihybrid ratio. Monohybrid का कितना था? मोनोहाइब्रिड का था थ्री टू वन, ठीक है। The first generation plants would have all the round and green peas. Round and green जब हम लोगों ने कंसिडर किया है शेप और कलर को, ठीक है, इसको इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देना है क्योंकि हम लोगों को एफ टू जनरेशन की बात करनी है, एफ वन की नहीं। और एफ टू की अगर हम बात करेंगे तो बेटा रेशियो हम लोगों को क्रॉस के बाद में मिलेगा नाइन इस टू वन। बस इतना ही याद रखना है हमें डाई हाइब्रिड क्रॉस से कि सबसे पहली बात दो कैरेक्टर्स को कंसिडर किया है, दूसरी बात हमारा शो, बस इतना सा ध्यान रखना है। अब इससे जो लॉ निकल कर आया है उसको देखते हैं, और वो है बेटा law of independent assortment. Monohybrid cross से हम लोगों को दो लॉज देखने को मिले थे। पहला था हमारा लॉ ऑफ डोमिनेंस की कोई एक डोमिनेंट कैरेक्टर होगा, एक रिसेसिव कैरेक्टर होगा, ठीक है। दूसरा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कि जब अ, हमारा गेमीट बनेगा तब सारे अलील सेग्रीगेट हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आ जाता है बेटा लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। नाम से ही समझ में आ रहा है इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हो रही है कोई चीज। कौन सी चीज? दो कैरेक्टर्स हम लोगों ने डाई हाइब्रिड क्रॉस में साथ में पढ़े थे, वही इंडिपेंडेंटली हमारे असॉर्ट हो रहे हैं। क्या मतलब है, चलो देखते हैं। Law of independent assortment says that the traits can segregate independently of different characters during gamete formation. यानी कि हमारे जो ट्रेट्स हैं, जैसे कि हमने सपोज एक टॉल डुअर्फ वाला ले लिया, हाइट वाला ले लिया और एक हम लोगों ने कलर वाला ले लिया, तो ये दोनों जो हैं ये दोनों अलग-अलग ही हमारे नए जो, अ, हम क्या बोल सकते हैं, जो हमारे नए कॉम्बिनेशंस हैं वो दोनों अलग-अलग बनाएंगे, जॉइंट होकर नहीं जाएंगे। एग्जाम्पल बताती हूँ। सपोज ये ले लिया हम लोग, ठीक है, ये हमारा टॉल का हो गया और ये हमारा किसका हो गया, सपोज कलर का हो गया, ठीक है। इसी तरह हम लोगों ने एक और लिया, तो जब ये गेमीट बनाएंगे बेटा तब ये अलग-अलग हो जाएंगे। अलग-अलग कैसे, टी, एक ये टी, एक ये वाई और एक ये वाई, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे भी टी, स्मॉल टी, वाई और ये वाई, ये एक दूसरे से जुड़े हुए नहीं हैं बेटा, ये सब अलग-अलग हो जाएंगे। सारे कैरेक्टर्स एक दूसरे से अलग-अलग होकर ही नए कॉम्बिनेशंस बनाने वाले हैं, कोई चिपक कर नहीं जाएगा साथ में। बस इतना सा याद रखना है कि लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट में सारे कैरेक्टर्स इंडिपेंडेंटली ही जाते हैं गैमीट फॉर्मेशन के और कुछ भी नया नहीं है इसमें। एक बार ध्यान से पढ़ लो इस चीज को, कुछ नया नहीं है बेटा। हम लोगों ने क्या बताया है, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन बताया था, जहां पे हमारा एक ही कैरेक्टर्स के जो अलील्स थे वो सेपरेट होकर जा रहे थे, और यहाँ पे बताया है हमने लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, जहां पे डाई हाइब्रिड क्रॉस के जो दोनों कैरेक्टर्स हम लोगों ने कंसिडर किए हैं वो इंडिपेंडेंटली असॉर्ट हो रहे हैं। बस इतना सा ही ध्यान रखना, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमंस की, कि ह्यूमंस में किस तरह से सेक्स को डिटरमाइन किया जाता है। अब यहाँ पे ये देखो, हमारे अंदर 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम, ठीक है। अब इसमें से जो 22 पेयर्स होते हैं उनको बोलते हैं हम ऑटोसोम्स, और जो हमारा वन पेयर होता है जो बचा हुआ है उसको बोला जाता है सेक्स क्रोमोसोम, जो कि ये डिटरमाइन करता है कि आने वाली जनरेशन जो है वो लड़का होगा कि लड़की है। यानी कि हमारे 22 पेयर्स हो गए ऑटोसोम्स के और वन पेयर हो गया हमारा सेक्स क्रोमोसोम्स का। सेक्स क्रोमोसोम्स मतलब क्या? ये भी पेयर में ही आते हैं, एक होता है एक्स एक्स और एक होता है एक्स वाई। एक्स एक्स यानी कि फीमेल और एक्स वाई यानी कि मेल। ठीक है, अगर हमने इनका क्रॉस करवाया, ठीक है, अगर हम लोगों ने इनका क्रॉस करवाया तो हम लोगों को क्या-क्या कॉम्बिनेशंस मिल, एक तो एक्स एक्स मिल सकता है, एक एक्स वाई मिल सकता है, फिर से एक्स एक्स या फिर एक्स वाई। यानी कि, अ, ये जो फीमेल वाला है इसके साथ में मेल का कौन सा आएगा? अगर एक्स आ गया तो फिर हमारा फीमेल हो जाएगा, अगर वाई आ गया तो हमारा मेल हो जाएगा। यानी कि फीमेल के तो हमेशा एक्स ही आएंगे, मेल जो हमें देगा, मेल जो मेल गैमीट देगा उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आने वाली जनरेशन जो है हमारी वो लड़का होने वाली है कि लड़की होने वाली है। हमारी सोसाइटी में एक बहुत कॉमन मिथ, एक बहुत कॉमन टैबू है कि आने वाली जनरेशन जो भी है, सपोज अगर, अ, कोई ऐसा फैमिली है जहाँ पे लड़कियों को बहुत अच्छा कंसिडर नहीं किया जाता, बोझ कंसिडर किया जाता है, वहाँ पे अगर बहुत सारी लड़कियों का जन्म हो जाता है तो माँ को कोसा जाता है कि भैया तुमने इतनी सारी लड़कियों को जन्म दे दिया, कब हमें बेटे के दर्शन करवाओगी। ये बहुत कॉमन टैबू होता है। सबसे पहली बात तो लड़के और लड़की दोनों एक ही समान होते हैं, एक ही स्तर पे होते हैं, ये करना ही नहीं चाहिए। दूसरी बात, कभी भी फीमेल रिस्पॉन्सिबल नहीं होती है ये बताने के लिए कि लड़का होने वाला है कि लड़की। मेल की साइड से जो भी गैमीट आता है वो डिसाइड करता है, लेकिन मेल के भी कहाँ हाथ में होता है यार, वो थोड़ी ना डिसाइड कर सकता है कि कौन सा गैमीट मैं, आ, पहुंचवाऊँ कौन सा नहीं पहुंचवाऊँ, मेल के हाथ में भी नहीं होता। Therefore the new generation coming, वो किसी की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है, वो एक गॉड का गिफ्ट होता है, जो भी लड़का आए या लड़की आए वो किसी के भी हाथ में नहीं होता है। अगर हम यहाँ पे देखें, बायोलॉजिकली देखें, तो मेल की साइड से जो भी गैमीट आता है वही आगे वाली जनरेशन को डिटरमाइन कर रहा होता है। ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए, इसी चीज़ को एक एक करके हम समझने वाले। In humans, sex determination happens on the basis of presence or absence of the Y chromosome. यानी कि अगर Y present है तो हो जाएगा मेल, अगर Y absent है तो हो जाएगा male. उसके बाद में X X is female, X Y is male, this is clear. And ovum always contains an X chromosome. Ovum जो हमारा फीमेल जर्म सेल है, जो हमारा फीमेल गैमीट है, उसमें हमेशा एक्स क्रोमोसोम ही होगा, ठीक है, क्योंकि एक्स एक्स फीमेल होता है। उसके बाद में the an ovum upon its fusion with the Y containing sperm, अगर हमारा जो स्पर्म है, जो हमारा मेल जर्म सेल है, उसमें अगर वाई आया तो आगे वाली जनरेशन लड़का बनेगी, अगर उसमें एक्स आया तो आने वाली जनरेशन बनेगी लड़की। ऐसा अलग-अलग क्यों आ रहे हैं? क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा था लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कि जब भी कोई गैमीट बनेगा तब ये अलील्स अलग-अलग हो जाएंगे, एक एक्स हो जाएगा, एक वाई हो जाएगा। अब इन दोनों में से जो भी कॉम्बिनेशन बना रहा है फीमेल जर्म सेल के साथ में, वो डिसाइड करेगा कि आने वाली जनरेशन क्या होगी, ठीक है। ये क्लियर होना चाहिए, ये हम लोगों ने पढ़ लिया। चलो उसके बाद में, उसके बाद में कुछ कभी-कभी अबनॉर्मेलिटीज़ भी हो जाती हैं गैमीट फॉर्मेशन में या फिर गैमीट के फ्यूजन में। अब वो चीज़ हम समझने वाले हैं कि कौन सी ऐसी बीमारियां होती हैं जिनको ये जन्म दे। सबसे पहला आ जाता है क्लिनफेल्टर सिंड्रोम, जहां पे एक्स एक्स वाई होता है। अब एक्स एक्स वाई जहां पे भी होगा, जिन भी लड़कों में एक्स एक्स वाई होगा उनमें एक एक्स्ट्रा एक्स होता है और वो रिस्पॉन्सिबल होता है कुछ फेमिनिन कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए, कुछ फीमेल लाइक कैरेक्टरिस्टिक्स आ जाते हैं और वो मेल स्टेराइल होता है। स्टेराइल का मतलब होता है बेटा who is not able to, uh, further continue the generation, ठीक है। ये हमें समझ में आना चाहिए। सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा है क्लिनफेल्टर सिंड्रोम। हम याद क्या रखेंगे कि इसमें दो एक्स और एक वाई होता है, एक्स एक्स वाई होता है क्लिनफेल्टर सिंड्रोम में। अगर हम टर्नर सिंड्रोम की बात करेंगे तो यहाँ पे एक्स जीरो होता है, सिर्फ अकेला एक एक्स ही अलील यहाँ पे मौजूद होता है। और ऐसी फीमेल्स जिनमें टर्नर सिंड्रोम है, जिनमें एक एक्स की कमी है, एक एक्स क्रोमोसोम की अगर उसमें कमी है, तो वो फीमेल्स में ओवरी रुडिमेंट्री होती है, यानी कि अंडर डेवलप्ड होती है, और वो फीमेल्स भी स्टेराइल होती हैं, यानी कि incapable of continuing the further generation, ठीक है। सबसे पहले हम लोगों ने क्लिनफेल्टर्स पढ़ा। क्लिनफेल्टर्स में एक एक्स क्रोमोसोम की एक्स्ट्रा कॉपी थी और टर्नर सिंड्रोम में एक एक्स क्रोमोसोम की कमी थी। कमी होने की वजह से रूडिमेंट्री ओवरीज होती हैं। और फिर हम लोगों ने पढ़ा था कि हमारी जो ओवरीज होती हैं वही हमारे हार्मोन्स बना रही होती हैं, फीमेल हार्मोन्स, जिनको हम लोगों ने बोला था एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन। अगर उनका रिलीज कम होगा, अगर ओवरीज अंडर डेवलप्ड होंगी तो उनका रिलीज कम होगा, उनका रिलीज कम हुआ तो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक्स जो आते हैं आफ्टर प्यूबर्टी फीमेल्स में, वो भी इन लोगों में कम आएंगे, ठीक है। ये समझना जरूरी था। अब उसके बाद में एक सिंड्रोम आ जाता है डाउन्स सिंड्रोम। ऐसे आपको बच्चे देखने को मिलते हैं, प्यारे से बच्चे होते हैं जिनको डाउन सिंड्रोम की शिकायत होती है। अब इसमें क्या होता है, हम लोगों ने ये पढ़ा था कि हमारे 22 पेयर्स जो होते हैं ऑटोसोम्स हम जिनको बोलते हैं वो प्रेजेंट होते हैं। अब उनमें से जो ट्वेंटी फर्स्ट पेयर है उसमें एक हमारा एक्स्ट्रा क्रोमोसोम ऐड अगर हो जाता है तो बच्चों को डाउन सिंड्रोम की शिकायत होती है। इसमें हम लोगों को ऐसा मून लाइक फेस देखने को मिलता है, टंग जो होती है वो प्रोट्रूडेड होती है, जो फोरहेड होता है वो वाइड होता है। कुछ ऐसे बहुत कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स हमें देखने को मिलते हैं। डाउन सिंड्रोम से पीड़ित बच्चे बहुत क्लियरली हम लोगों को समझ में आ जाते हैं। ये बच्चे साथ ही में मेंटली थोड़े रिटार्डेड भी होते हैं। ये हमें समझना है क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हम लोगों ने पढ़े डाउन सिंड्रोम वाले बच्चों के। सबसे पहली बात ये हुआ क्यों है, ट्वेंटी फर्स्ट जो हमारा क्रोमोसोमल पेयर है उसमें एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम की कॉपी आ जाती है। ऐसे बच्चों का मून शेप फेस होता है, प्रोट्रूडेड टंग होती है, मेंटली ये बच्चे थोड़े रिटार्डेड रहते हैं, इनका फोरहेड जो होता है वो थोड़ा वाइड होता है, ठीक है। चलो, और इनका लाइफ स्पैन भी बहुत ज़्यादा नहीं होता है। मेरे नेबरहुड में एक बच्चा था जो कि डाउन सिंड्रोम से पीड़ित था, बहुत प्यारा सा किड था और उसकी डेथ हो गई थी जब he was eight years old. He was very sweet and ऐसे बच्चों को म्यूज़िक का बहुत शौक होता है, उसको भी म्यूज़िक का बहुत शौक था। उसका नाम ईशान था and he was really sweet and really close to me. और जब भी म्यूज़िक बजता था ना, he used to start dancing, every time he used to start dancing. बहुत ही प्यारा बच्चा था। और कभी-कभार ऐसा भी होता है कि पेरेंट्स जब डाउन सिंड्रोम वाला बच्चा जन्म लेता है तब उसको आ, नहीं एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन ये बात सही नहीं है। ये भी बच्चे हैं, बहुत प्यारे से बच्चे होते हैं, स्पेशल अटेंशन की, स्पेशल केयर की इनको ज़रूरत होती है जो इनको दी जानी चाहिए एट प्रॉपर, ठीक है। उसके बाद में आ जाते हैं पटाउ सिंड्रोम की हम बात करने वाले हैं। यहाँ पे हमारा एक्स्ट्रा क्रोमोसोम जुड़ रहा है थर्टींथ ऑटोसोमल क्रोमोसोम के साथ में। हम लोगों ने डाउन सिंड्रोम में पढ़ा था ट्वेंटी फर्स्ट के साथ में एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम जुड़ रहा था, पटाउज में थर्टींथ क्रोमोसोम पेयर के साथ में एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम जुड़ जाता है। अब यहाँ पे क्या होता है, कुछ ऐसे बच्चे देखने को मिलते हैं जिनका जो लिप होता है उसमें बीच में डिवीजन होता है, साथ में ये मेंटली रिटार्डेड होते हैं। क्या फीचर्स पढ़े हम लोगों ने? सबसे पहला कि इनके लिप में डिवीजन होगा और दूसरा ये होते हैं थोड़े मेंटली रिटार्डेड। ये चीज़ हम लोगों को समझने की ज़रूरत। एक बार ध्यान से इन चारों को देख।
ये कुछ ऐसे अबनॉर्मेलिटीज़ हैं जो हमारे क्रोमोसोम में जो अबनॉर्मलिटीज़ देखने को मिलते हैं उनकी वजह से अराइज होने वाले कुछ सिंड्रोम। आगे कुछ और की बात करेंगे, जैसे कि हो जाता है हमारा sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia में जो हमारा आरबीसी होता है, जो नॉर्मली सर्कुलर होता है, वो सिकल शेप्ड का हो जाता है और सिकल शेप का होने की वजह से इनकी जो लाइफ स्पैन जो होता है वो कंपैरेटिवली कम हो जाता है। नॉर्मल आरबीसी का लाइफ स्पैन होता है 120 डे, लेकिन इन सिकल सेल्स का जो लाइफ स्पैन होता है वो थोड़ा कम हो जाता है, आरबीसीज की डेथ जल्दी हो जाती है, इसी की वजह से अनीमिया हो जाता है, इसीलिए इसको बोला जाता है सिकल सेल अनीमिया। और ये जो होता है वो change in eleventh autosomal chromosome की वजह से होता है, यानी कि हमें यहाँ से याद क्या रखना है कि सिकल सेल अनीमिया हमारे इलेवेंथ ऑटोसोमल क्रोमोसोम में चेंज की वजह से रहा है। एक और बीमारी आती है जिसको हम बोलते हैं फिनाइल कीटोन्यूरिया। ये हमारा होता है change in twelfth autosomal chromosome की वजह से। नंबर को याद रखेंगे कौन से नंबर की वजह से ये हो रहा है। उसके बाद में आ जाती है एक बीमारी जिसको बोलते हैं हम हीमोफीलिया। ये चेंज इन सेक्स क्रोमोसोम्स की वजह से होता है। जो हमारा एक पेयर ऑफ सेक्स क्रोमोसोम्स था उसमें अगर चेंज होता है तो वो हमारा अराइज करता है हीमोफीलिया की बीमारी को। उसके बाद में कलर ब्लाइंडनेस जो बीमारी होती है वो भी हमारी सेक्स क्रोमोसोम्स की वजह से हो रही होती है। ये कुछ बहुत कॉमन सी बीमारियां हैं जिनको हम याद रखेंगे, जहां से क्वेश्चंस आ सकते हैं। बीमारियां तो बहुत सारी हैं ऑटोसोमल से रिलेटेड भी और सेक्स क्रोमोसोम से रिलेटेड भी। ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिनको हमें ध्यान में रखना है। क्या क्या पढ़ा हम लोगों ने? क्लिनफेल्टर सिंड्रोम पढ़ा जहाँ पे एक्स एक्स वाई था, एक एक्स की एक्स्ट्रा कॉपी थी। उसके बाद हम लोगों ने देखा टर्नर सिंड्रोम। टर्नर सिंड्रोम में एक्स जीरो था, यहाँ पे हमारे एक एक्स क्रोमोसोम की कमी थी। क्लिनफेल्टर्स और टर्नर्स दोनों वाले जो ऑर्गेनिजम्स हैं, जो दोनों में ह्यूमंस होते हैं, उन दोनों में ही बेटा स्टर्लिटी हमें देखने को मिलती है, ठीक है। उसके बाद में हम जाते हैं हमारे डाउन्स और पटाउस की तरफ। तो डाउन सिंड्रोम भी और पटाउ सिंड्रोम भी दोनों ऑटोसोमल क्रोमोसोम्स की वजह से हुआ था, ठीक है। उसके बाद में हम लोगों ने देखा sickle cell anaemia, phenylketonuria eleventh और ट्वेल्थ की वजह से, हीमोफीलिया और कलर ब्लाइंडनेस ये दोनों सेक्स क्रोमोसोम्स में चेंज की वजह से देखे हम लोग।
चलिए अब अब हम समझने वाले हैं ट्रेट्स को। ट्रेट्स क्या होते हैं? ट्रेट्स यानी होते हैं हमारे फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। जैसे कि अगर सपोज हम बात करते हैं हमारे कान छिदवाने की, ठीक है, कान क्या हमारे बचपन से छिदे हुए थे क्या? नहीं ना, ये हम लोगों ने लाइफ टाइम में एक्वायर किए हैं। जैसे अगर आज सपोज मैं अपने बालों को रेड करवा लूँ तो वो क्या बचपन से ही मेरे बाल रेड थे क्या? नहीं, मेरे बच, बाल तो बचपन से ब्लैक थे। यानी कि रेड बाल अगर मैंने करवा लिए तो वो भी एक एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा। अगर मेरा कहीं भी एक्सीडेंट हो जाता है और मेरे हाथ पे अगर कोई स्कार आता है, ठीक है, वो भी क्या हो जाएगा हमारा एक्वायर्ड कैरेक्टर, जो कि हम लाइफ टाइम में एक्वायर करते हैं, जो कि इनहेरिटेड नहीं होता, जो कि जन्मजात नहीं होता। यानी कि अगर हमारे शरीर पे कोई भी फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक है तो वो दो प्रकार का हो सकता है, या तो वो हो सकता है इनहेरिटेड, जो कि हो हमारा जन्मजात, जैसे कि हमारी आँखों का कलर, जैसे कि हमारे जो बाल हैं उनका कर्ली बाल हैं कि स्ट्रेट बाल हैं, जैसे कि हमारा जो ईयर का ये पिन्ना है ये जुड़ा हुआ है या फिर डिटैच्ड है, ठीक है, या ये जो सारे फीचर्स होते हैं ये हमारे इनहेरिटेड फीचर्स होते हैं जो कि हमें एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में देखने को मिलते हैं। यदि हम बात करते हैं एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स की, तो ये वो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो वो ट्रेट्स होते हैं जो कि हम लोगों ने लाइफ टाइम में एक्वायर किए हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया बाल का कलर करवा लेना, या फिर हमारे कानों में छेद करवा लेना, या फिर हमारी बॉडी पे कोई भी स्कार आना, या फिर टैटू बनवाते हैं कुछ लोग, वो वो अब इनहेरिटेड तो होता नहीं है, वो तो एक्वायर्ड होता है ना। इसीलिए बेटा ट्रेट्स को हम लोगों ने दो पार्ट्स में बांटा है, एक हमारे एक्वायर्ड ट्रेट्स और एक हमारे इनहेरिटेड ट्रेट्स। यहाँ तक क्लियर होना चाहिए। चलो अब हम समझने वाले हैं बेटा वेरिएशन, जिसको हम बोलते हैं विभिन्नता। अब क्या होता है, जैसे ही एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक कैरेक्टरिस्टिक्स तो इनहेरिट होते हैं, लेकिन क्या वो एकदम एग्जैक्टली सेम होते हैं? नहीं होते हैं, थोड़े वेरिएशंस तो होते हैं। हम एग्जैक्टली कार्बन कॉपी तो दिखते नहीं हैं हमारे मम्मी पापा के, थोड़े वेरिएशंस तो हैं ही। उन्हीं वेरिएशंस को अगर हम देखें over a long period of time, तो ये ही इवोल्यूशन में हमें हेल्प करते हैं। एक स्पीशीज का इवोल्यूशन इसी तरह से होता है जब बहुत सारी जनरेशंस में वेरिएशंस एक्यूमुलेट हो जाते हैं। पढ़ते हैं इस चीज़ को क्या लिखा हुआ है। Variation is the measure of difference between individuals of the same species.
एक ही स्पीशीज में जो हमें अलग अलग कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को मिलते हैं उनको भी हम वेरिएशन बोलते हैं। अगर हम सारी ह्यूमन बींग्स की स्पीशीज देखें तो उसमें किसी के बाल कर्ली होंगे, किसी के बाल स्ट्रेट होंगे, किसी के आंखों का कलर ग्रीन होगा, किसी के आंखों का कलर ब्लैक होगा। इन सबको हमने बोला है वेरिएशन इन अ स्पीशीज। अब जो हमारा नेचर होता है वो उसी वेरिएशन को सिलेक्ट कर लेता है जो कि हमारे नेचर में प्रॉपरली अडेप्ट हो सके। इस कंसेप्ट को भी हम बाद में पढ़ेंगे। यहाँ पे आगे देखते हैं। Offspring is not identical to the parents exactly, they are not identical, they are not the carbon copy. थोड़ा बहुत वेरिएशन तो हमें देखने को मिलता ही है। There exist some variations. Each individual in a population differ from the others. Why? Because they have variations. ठीक है, अब जो सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं they show great variation among the individuals of the species. Asexual reproduction में फिर भी वो अपनी एक जैसी कॉपीज बना रहे थे। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जब दो ऑर्गेनिज्म से गैमीट्स आ रहे हैं तब वेरिएशन ज़्यादा होता है। और इसी में the long term accumulation of variations plays a significant role in evolution. जैसा कि मैंने आपको बताया वेरिएशंस आते जाएंगे हर जनरेशन में और वो लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। ठीक है, The selection of variants by environmental factors is one of the driving factors of evolutionary processes. इस चीज़ को समझाती हूँ। मैंने तुम लोगों को पहले एक जिराफ को एग्जाम्पल दिया था कि कुछ जिराफ ऐसे थे जिनकी गर्दन थोड़ी छोटी थी, कुछ जिराफ ऐसे थे जिनकी गर्दन थोड़ी लंबी थी। जब लंबी गर्दन वाले जिराफ थे उन लोगों के लिए खाना खाना थोड़ा इजी हो गया था पेड़ से, है ना। इसीलिए नेचर ने सिर्फ उन्हीं जिराफ्स को सिलेक्ट किया, बाकी के जो जिराफ्स थे वो भूखे मर गए। ठीक है, यहाँ पे देखो ऐसा कुछ एग्जाम्पल बताया था, इसकी गर्दन छोटी है, ये पेड़ तक नहीं पहुंच पा रहा है, लेकिन जो लंबी गर्दन वाला जिराफ है वो आसानी से पेड़ तक पहुंच पा रहा है, यानी कि ये वाला तो मर जाएगा और वो वाला जिंदा रह जाएगा। ये है हमारे नेचर की सिलेक्शन प्रोसेस जिसको हमने बोला है नेचुरल सिलेक्शन। इस कंसेप्ट को हमने पहले भी पढ़ा था कि नेचर सिर्फ उन्हीं को सिलेक्ट करेगा जो फिटेस्ट होंगे, जो उस एनवायरनमेंट से अडेप्ट कर पाएंगे। यहीं से हमारा एक और कंसेप्ट आया था, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। जो सबसे फिट होगा वो हमारा सर्वाइव कर पाएगा। इस एग्जाम में भी ऐसा है, जो सबसे ज़्यादा मेहनत करेगा, जो सबसे ज़्यादा फिट होगा, सिर्फ वही इस एग्जाम में आगे बढ़ पाएगा, आगे क्लियर कर पाएगा इस एग्जाम को। उसी तरह नेचर भी सिलेक्ट करता है सिर्फ उन ऑर्गेनिजम्स को जो हमारे एनवायरनमेंट के हिसाब से प्रॉपरली अडेप्ट कर सके। इसी को हमने बोला है नेचुरल सिलेक्शन। नेचुरल सिलेक्शन का कंसेप्ट और हमारे सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का कंसेप्ट, ये दोनों हमें दिए थे सर चार्ल्स डार्विन ने। उनके बारे में भी हम बात करेंगे। सबसे पहले this is the phenomenon by which the favourable trait in a population of a species is character is selected जो भी फेवरेबल कैरेक्टर है जो कि उस एनवायरनमेंट में प्रॉपरली अडेप्ट कर पा रहा है, उसको सिलेक्ट करने की प्रोसेस को हम लोगों ने बोला है natural selection. Changing natural conditions exert equal pressure on on the existing species. ठीक है, the species organisms which are better adapted to the changing conditions वही सर्वाइव कर पाएंगे, वही रिप्रोड्यूस कर पाएंगे, वही सिलेक्ट होंगे नेचर के द्वारा। जो भी हमारे कंडीशन, एनवायरमेंटल कंडीशंस हमारी अर्थ पे पहले कुछ और थे, बाद में कुछ और हुए, है ना। ज्योग्राफी में आप पढ़ोगे ये चीज़ या फिर आपने पढ़ ली होगी कि धीरे धीरे हमारे जो अर्थ का एनवायरनमेंट था वो चेंज हुआ था। जैसे जैसे चेंज हुआ, जो भी स्पीशीज़ के वेरिएंट्स, वेरिएंट्स हमने पढ़े थे कि स्पीशीज़ में अलग अलग वेरिएंट्स होते हैं, वो भी वेरिएंट्स उसमें अडेप्ट कर पाएंगे, सिर्फ वही आगे बढ़ पाएंगे जो कि चेंजिंग कंडीशन से अडेप्ट कर पाएंगे, वही आगे बढ़ पाएंगे। नेचर सिलेक्ट करता जाता है, इसी को हमने बोला है नेचुरल सिलेक्शन का। एक बार इसको ध्यान से देख, इस स्लाइड को एक बार ध्यान से पढ़िए। चलिए आगे देखते हैं। ये जो हमें दोनों कंसेप्ट्स दिए थे, ये दिए थे हमें सर चार्ल्स डार्विन ने। चार्ल्स डार्विन हमारे वो साइंटिस्ट थे जिनको फादर ऑफ एवोल्यूशन बोला जाता है, क्योंकि इन्होंने एच एम एस बीगल करके एक शिप पे गैलापागोस आइलैंड तक एक गए थे ये, और वहां पे इन्होंने अपना थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन लिखा था। एच एम एस बीगल का नाम भी एक वनडे एग्जाम में आया था कि कौन सी शिप के थ्रू हमारे चार्ल्स डार्विन सर गए थे। वो गैलापागोस आइलैंड पे गए और उन्होंने कुछ फिंचेस को देखा। फिंचेस एक टाइप की बर्ड्स थी, वहां पे उन्होंने उनकी बीक्स को देखा कि हमारे गैलापागोस अलग-अलग आइलैंड्स हैं, जैसे अलग-अलग बहुत सारे आइलैंड्स थे। अब इन सारे आइलैंड्स पे फिंचेस थी, यहाँ पे भी फिंचेस, यहाँ पे भी फिंचेस, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, लेकिन यहाँ पे आइलैंड पे जो भी कंडीशन प्रेजेंट थी उनकी कंडीशंस के ऊपर अडेप्ट करते हुए इनकी जो बीक्स थी, जो इनका, अ, जो भी खाने के लिए मटेरियल, अ, वहाँ पे मौजूद था, उसके बेसिस पे इन लोगों ने अपनी बीक्स जो थी वो अलग-अलग तरीके से इवॉल्व कर ली। यहाँ पे चारों आइलैंड्स या फिर जितने भी आइलैंड्स थे उन आइलैंड्स पे फिंचेस जो डार्विन सर को दिखी वो अलग-अलग, अ, प्रकार की बीक्स वाली दिखी। यहीं से उन्होंने अपना थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन को उठाया था, इसीलिए इनको बोला जाता है फादर ऑफ इवोल्यूशन। इन्होंने अपना इवोल्यूशन का जो कंसेप्ट था वो समझाया था एक बुक जो कि है ओरिजिन ऑफ स्पीशीज, और यही में इन लोगों ने, अ, इन जो सर चार्ल्स डार्विन थे, इसी बुक में इन्होंने एक्सप्लेन किया था जो हमारे एवोल्यूशन का थ्योरी था, जो हमारा नेचुरल सिलेक्शन का जो प्रोसेस था, या फिर हमारा सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का कंसेप्ट था, ये सब इन्होंने ही बताया था इस बुक में, जिसका नाम है ओरिजिन ऑफ स्पीशीज। ये चीज़ आप अच्छी तरह से याद रखेंगे, सर चार्ल्स डार्विन को आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अब अब एवोल्यूशन जिसके बारे में सर चार्ल्स डार्विन ने हमें बताया क्या होता है एवोल्यूशन, एक डेफिनेशन के टर्म में देख। Evolution is the tangible change in the heritable characteristics, यानी कि जो कि कैरेक्टरिस्टिक्स हमारे एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जा रहे हैं, ठीक है, in a population over several generations, बहुत सारी सेवरल जनरेशंस में वो वेरिएशंस आते जाएँगे और फर्दर एक नया स्पीशीज बन जाता है जिसको हम बोलते हैं evolution. These changes can give rise to a new species, or the species might change themselves to become better adapted to the surrounding environment. यानी कि हमारी कोई स्पीशीज है, ठीक है, अब वो जो स्पीशीज है वो टाइम के साथ में धीरे-धीरे हर जनरेशन में वेरिएशंस लाते हुए या तो एक कम्प्लीटली नई स्पीशीज ही बना लेगी, या तो वो एक उसको बेटर फॉर्म कर लेगी जिससे वो आपस के जो एनवायरनमेंट है, आसपास का जो एनवायरनमेंट है उससे बेटर अडेप्ट कर पाए। उसी को, उस प्रोसेस को हम लोगों ने बोला है एवोल्यूशन कि बेटा ये बेटर फॉर्म में इवॉल्व कर गए, ठीक है, जो कि एनवायरनमेंट से अब बेटर अडेप्ट कर सकते हैं या कि कंप्लीट नई स्पीशीज भी ये बना सकते हैं, ठीक है। ये रहा हमारे एवोल्यूशन का कंसेप्ट, ठीक है। थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन किसने दी? सर चार्ल्स डार्विन ने दी थी हमें थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को। उन्होंने ओरिजिन ऑफ स्पीशीज जो बुक थी उसमें हमें कुछ कंसेप्ट्स बताए थे एवोल्यूशन के, जिसमें थे natural selection, survival of the fittest type के कंसेप्ट्स। अब हम बात करने वाले हैं कुछ एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप। अब बेटा क्या हुआ, एक कोई एंसेस्टर है, ठीक है, वहाँ से ये किसी एक रीजन में गए और कुछ जो थे, कुछ लोग कुछ एक रीजन में गए, ठीक है। यहाँ पे अलग कंडीशंस थी तो ये अलग तरीके से अडाप्ट कर गए, यहाँ पे अलग कंडीशंस थी तो अलग तरीके से अडाप्ट कर गए, ठीक है। लेकिन आए किससे हैं? आए ये एक ही स्पीशीज से हैं। तो हम लोगों को क्या होता है, कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स ऐसे दिखते हैं हम लोगों को इन स्पीशीज में, इन दोनों स्पीशीज में, जो ये इशारा करते हैं कि हाँ ये एक कॉमन एंसेस्टर से आए हैं। एग्जाम्पल दूं, देखो एग्जाम्पल हो जाता है हमारा ह्यूमन का, कैट का, वेल का या फिर बैट के जो हमारे लिम्स होते हैं, ठीक है, वो सारे इशारा करते हैं कि एक ही एंसेस्टर से आए हैं। उनका अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो उनका स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन सेम होता है, लेकिन अलग-अलग जगह पे जाने की वजह से, अलग-अलग रीजन्स में अडाप्ट करने की वजह से इनके फंक्शंस बदल गए हैं। जैसे कि हमारे अगर मैमल्स की हम बात करते हैं, ह्यूमंस की अगर हम बात करते हैं, तो ह्यूमंस हमारे जो लिम्स होते हैं उनको एज अ हाथ यूज कर रहे हैं, एज पैर यूज कर रहे हैं। वेल की अगर बात करें तो वेल उसको स्विम करने के लिए यूज कर रही है। अलग अलग काम के लिए ये हो तो गए हैं अडेप्ट, लेकिन इनका जो स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन था वो सेम था। वो ये इशारा कर रहा था कि वो एक कॉमन एंसेस्टर से आए हैं, यानी कि ऐसे ऑर्गन्स को हम बोलते हैं होमोलोगस ऑर्गन्स। जो ये इशारा करते हैं कि सेम एंसेस्टर से आए हैं, उन्हीं ऑर्गन्स को हम बोलेंगे होमोलोगस ऑर्गन्स। डेफिनेशन पढ़ते हैं। Homologous organs are those which have a similar structure but different function. Different function क्यों हो गया? क्योंकि ये अलग-अलग रीजन्स में गए और अलग-अलग रीजन्स में इन्होंने अडेप्ट कर लिया, ठीक है। लेकिन सिमिलर फंक्शन क्यों? क्योंकि एक सेम इनका एंसेस्टर था। यहाँ पे लिख देती हूँ similar structure since common ancestor and a different function because adaptation, adaptation in different environment. Definition हम लोगों को होमोलोगस की अब अच्छी तरह से समझ में आ गई है। एग्जाम्पल्स देखते हैं। Wings of birds and forelimbs of mammals. Birds और फोरलिम्स जो है मैमल्स के, उनको अगर हम देखें तो उनका स्ट्रक्चर एकदम एग्जैक्टली सेम होगा, लेकिन बर्ड्स किस लिए यूज कर रही हैं? उड़ने के लिए यूज कर रही हैं। मैमल्स किस लिए यूज कर रहे हैं? लोकोमोशन मूवमेंट के लिए यूज कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में tendril of a pea plant and spine of a barberry plant, ये भी एक एग्जाम्पल है जिसको हम याद रखेंगे। इन दोनों में ही ये मॉडिफाइड लीव्स है, इनका जो बेसिक स्ट्रक्चर था वो एक लीफ था जो मॉडिफाई हो गया है अकॉर्डिंग टू इट्स नीड्स, ठीक है। They are modified leaves but perform different functions because they have adapted to different environments, ठीक है। ऐसे ही हमारे होते हैं बेटा एनालॉगस ऑर्गन्स। अब एनालॉगस ऑर्गन्स क्या होते हैं? अब एनालॉगस ऑर्गन्स ऐसे ऑर्गन्स होते हैं जो अलग-अलग स्पीशीज में मौजूद होते हैं जिनका फंक्शन सेम होता है। देखो जैसे हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ा था ना कि एक एंसेस्टर से इस तरह से दो आ रहे हैं स्पीशीज, वैसे ही कहीं दो स्पीशीज अलग-अलग होंगे, ठीक है, अलग-अलग जगह पे मौजूद होंगे, लेकिन ये किसी एक जगह पे आ गए और यहाँ पे इन लोगों ने कॉमनली अडेप्ट कर लिया, ठीक है। ये हमारा न्यू जनरेशन, ये हमारा एंसेस्टर वन है और ये हमारा एंसेस्टर टू है, ठीक है। यहाँ से अलग-अलग ये स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन लेकर आए किसी एक जगह, यहाँ पे इन लोगों ने अडेप्ट किया और सिमिलर फंक्शन लेकर आ गए बेटा, सिमिलर फंक्शन, क्योंकि एक ही एनवायरनमेंट है जहाँ पे अडेप्ट करना है, लेकिन different structural organise, different structures, ठीक है। ऐसे ऑर्गन्स को हम बोलते हैं एनालॉगस ऑर्गन्स।
और अगर हम यहाँ पे जब जो हमने एग्जाम्पल देखा था, इनको हमने बोला था होमोलोगस। होमोलोगस में क्या होगा? होमोलोगस बताएगा एक कॉमन एंसेस्टर, और हमारा एनालॉगस, एनालॉगस में डिफरेंट एंसेस्टर्स होंगे क्योंकि उन लोगों के स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशंस ही अलग हैं, बस फंक्शन सेम हो गया है क्योंकि सेम रीजन में आ गए हैं जहाँ पे इन लोगों ने कॉमन एनवायरनमेंट में अडेप्ट कर लिया है। आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया हो। एक एक पॉइंट को समझते हैं। Analogous organs are those which have a similar function. Yes, because they have come to a similar environment, but a different structure and origin. इनका structure और origin अलग-अलग होगा because since they have different ancestors. है, okay. Examples, wings of bat, birds and wings of insects. ठीक है, wings of bats and birds जो होंगे वो हमारे इंसेक्ट के जो विंग्स होते हैं, उन तीनों का फंक्शन तो बेटा सेम ही है ना, लेकिन स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन बहुत डिफरेंट है। ठीक है, यानी कि ये अलग-अलग एंसेस्टर्स से आए हैं लेकिन तीनों उड़ने का ही काम करते हैं क्योंकि उनको उस एनवायरनमेंट में अडेप्ट करना था। Leaves of Opuntia and peepal both perform photosynthesis, but leaves of Opuntia are modified stems whereas peepal leaves are normal leaves. ठीक है, अब यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा, एक ओपंशिया का प्लांट होता है जिसमें जो लीव्स होती हैं वो मॉडिफाइड स्टेम्स होती हैं, स्टेम्स को मॉडिफाई करके बनी हुई होती हैं, लेकिन पीपल की लीव्स नॉर्मल लीव्स होती हैं। ये दोनों क्या काम कर रही हैं, लीव्स क्या काम कर रही होती हैं, फोटोसिंथेसिस का काम कर रही होती है, खाना बनाने का काम कर रही होती है, दोनों खाना बना रही है, लेकिन एक तो स्टेम से आई है ना और एक तो नॉर्मल लीफ है, यानी कि एंसेस्टर्स अलग-अलग हैं लेकिन कॉमन फंक्शन है। ये चीज हमें समझनी थी। होमोलोगस में एंसेस्टर सेम, एनालोगस में एंसेस्टर्स डिफरेंट, यानी कि होमोलोगस में स्ट्रक्चर सेम, फंक्शंस अलग, एनालोगस में स्ट्रक्चर्स हमारे डिफरेंट, फंक्शंस हो जाएंगे एकदम सेम। ठीक है, एग्जाम्पल्स हम ध्यान रखें। अब, अब आ जाता है हमारा वेस्टिजियल ऑर्गन या फिर जिसको हम बोलते हैं अवशिष्ट अंग। अब इसका मतलब क्या होता है बेटा, ये कुछ ऐसे पार्ट्स होते हैं जो हमारे एवोल्यूशन के साथ साथ में स्पीशीज ने यूज करने बंद कर दिए हैं। अब इनको ऑर्गेनिजम्स यूज नहीं कर रहे हैं, यूज में नहीं ले रहे हैं, तो ये धीरे-धीरे गायब होते जा रहे हैं, साइज में छोटे होते जा रहे हैं या गायब ही होते जा रहे हैं। ऐसे ऑर्गन्स को हम बोलते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन्स। जैसे कि जब मैंने आपको अपेंडिक्स बताया था जो कि हमारे लार्ज इंटेस्टाइन के स्टार्टिंग में लगा हुआ था, उसको भी हम लोगों ने वेस्टिजियल ऑर्गन बोला था। क्यों बोला था? क्योंकि वो हमारे अब किसी काम का नहीं है, स्टार्टिंग में हुआ करता था वो हमारे ह्यूमन बीइंग के काम का, अब नहीं है।
ठीक है, चलो पढ़ते हैं definition. Vestigial organs could be defined as organs और parts of human, plant and animal bodies, किसी में भी हो सकता है, that do not have any clear function, जिसका अभी रिसेंट में कोई क्लियर फंक्शन हम लोगों को पता नहीं है, and they are considered to be residual parts from their respective ancestors. Ancestors में uh, हुआ करता था, फंक्शनेबल था, लेकिन अभी उसका कोई क्लियर फंक्शन मौजूद, ठीक है। Vestigial organs are proof that all living organisms have evolved over time and are also helpful in explaining adaptation. यानी कि जब हमारा इवोल्यूशन हुआ, हम उस चीज़ को इससे समझ सकते हैं कि पहले ये काम के थे लेकिन अब काम के नहीं है, यानी कि कुछ ना कुछ ऐसे वेरिएशंस आए हैं जिससे हम अल्टीमेटली इवॉल्व कर गए हैं। पहले के एनवायरनमेंट में ही काम के रहे होंगे, लेकिन अब जो एनवायरनमेंट है, अब जो हम अडेप्ट कर रहे हैं, उसमें ये काम के नहीं है। ठीक है, ऐसे ही ऑर्गन्स को हम बोलते हैं वेस्टिजियल या अवशेष अंग। ठीक है, अब इनके कुछ एग्जाम्पल्स हम देख लेते हैं। एग्जाम्पल्स क्या हो गए, हमारी आंख में एक निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन होती है, वो इसका एग्जाम्पल है। हमारे जो ईयर का जो पिन्ना होता है ना, मैंने बताया था, जो हमारे इलास्टिन कार्टिलेज का बना होता है, ये भी वेस्टिजियल होता है। अपेंडिक्स भी हमारी वेस्टिजियल होती है। हमारे बॉडी के हेयर, ये भी वेस्टिजियल होते हैं। एवोल्यूशन के साथ साथ में हमारा जो थर्ड मोलर है, जो हमारे सबसे पीछे वाली अक्कलदार जिसको हम बोलते हैं, वो भी वेस्टिजियल है। इसीलिए वो कुछ लोगों में अंडर डेवलप्ड होती है, प्रॉपरली इरप्ट नहीं होती है और दर्द का रीज़न बनती है। तो थर्ड मोलर जो है हमारा वो भी वेस्टिजियल है। और अगर हम देखें तो हमारा जो कॉडल वर्टिब्रे होता है, जो हमारा कॉकिक्स होता है, जो एंड वाला जो टेल बोन जिसको हम बोलते हैं, वो भी हमारा वेस्टिजियल होता है। उसका अब कोई ऐसा क्लियर फंक्शन नहीं है। ठीक है, और, और क्या हो जाता है, हमारा मैमरी ग्लैंड जो हमारे मेल में मौजूद होते हैं, वो भी एक वेस्टिजियल ऑर्गन्स होते हैं। तो हम इनके एग्जाम्पल्स को ध्यान अच्छे से देख लो एक बार। ये क्लियर हो गया। अब हम समझते हैं फॉसिल्स, जिनको हम बोलते हैं जीवाश्म। फॉसिल्स तो हम लोगों को पता ही है क्या होते हैं। फॉसिल्स जो हम लोग ऐसे डिस्कवरी चैनल पे देखते हैं कि फॉसिल्स मिलते हैं बहुत सारे पुराने ऑर्गेनिज्म के। बेटा ये क्या होते हैं, बहुत सारे जो हमारे एंसेस्टर्स थे या फिर जो प्लांट्स एनिमल्स के एंसेस्टर्स थे, वो पहले सोइल में दब गए। ठीक है, सॉइल में जब उनकी शरीर जब दब गया, तब धीरे धीरे सॉइल तो रॉक बन गया, रॉक में उनका शरीर ऐसा दबा हुआ था वो भी पूरा हट गया। ठीक है, जो बोन्स थी वो डीमिनरलाइज हो गई, उन बोन्स की जगह मिनरल्स डिपॉजिट हो गए, या फिर वो बोन्स अभी भी वैसे ही हैं। तब जब हम रॉक्स देखते हैं, रॉक्स में हमें उनका शेप देखने को मिलता है या कुछ बोन्स के पार्ट्स मिलते हैं, उन्हीं को हम बोलते हैं फॉसिल्स। और ये हमें हेल्प करते हैं उनको समझने में कि वो कैसे दिखते थे।
जब वो हमें यही समझ में आएगा कि वो कैसे दिखते थे, तभी तो हम ये समझ पाएंगे कि हम किस तरह से इवॉल्व हुए हैं। यानी कि अगर हम इवोल्यूशनरी एविडेंस की बात करें कि हमें एविडेंस कैसे मिलता है कि हम इवॉल्व हुए थे, हमने पहले जाके तो देखा नहीं टाइम मशीन में, हम लोगों को इन्हीं के थ्रू एविडेंस मिलता है कि पहले के ऑर्गेनिजम्स कैसे हुआ करते थे। इसीलिए इवोल्यूशनरी एविडेंस बोला जाता है बेटा फॉसिल्स को। There are plenty of pieces of evidence to support the theory of evolution. Fossils happen to be the biggest of them. बहुत ऐसी सारी चीज़ें होती हैं जिनसे हम इवोल्यूशन का पता कर सकते हैं। फॉसिल्स एक सबसे बड़ा, सबसे एग्जैक्ट हम लोगों को रीज़न मिल जाता है समझने का हमारी इवोल्यूशन की प्रोसेस को। बहुत पुराने पुराने ऑर्गेनिजम्स मिल जाते हैं, फिर हम उनको खुद से कंपेयर करते हैं कि हम किस तरह से चेंजेस लेकर आए हैं अपने आप में एनवायरनमेंट को देखते हुए, ठीक है। उसके बाद में fossils are the preserved remains of ancient animals और plants that died millions of years ago. ये सॉइल में, ये हमारे रॉक्स में दबे हुए रहते हैं और हमें देखने को मिलते हैं। The fossils help us to understand the anatomy and even physiology of these organisms and understand how evolution worked and led to the formations that of the organisms that we today. हमें इनको देखकर ही पता चलता है किस तरह से हम इवॉल्व कर आए हैं। यहाँ पे हम लोगों ने समझ लिया है हमारे जीवाश्म को, हमारे फॉसिल्स को। एक बेटा एक बहुत इंपॉर्टेंट सा फॉसिल है जिसको हमने बोला है आर्कियोप्टेरिक्स। आर्कियोप्टेरिक्स कुछ ऐसा दिखा था हम लोग, ठीक है। अब ये हमें बर्ड जैसा दिखा था क्योंकि इसके बहुत ऐसे वाइड स्पैन के विंग्स थे, लेकिन इसके बहुत सारे ऐसे फीचर्स थे जो रेप्टाइल्स से भी मिल रहे थे, यानी कि बर्ड जैसा दिख रहा था लेकिन फीचर्स थे रेप्टाइल्स जैसे। Fossil which looks like a bird but bears a number of features which were found in the reptiles. इसीलिए जब मैंने आप लोगों को डाइवर्सिटी पढ़ाया था तब मैंने आपको बताया था कि हम लोगों ने वर्टिब्रेट्स में पढ़े थे, क्या-क्या पढ़े थे हम लोगों ने, फिशेस, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, बर्ड्स और मैमल्स। तो रेप्टाइल्स और बर्ड्स के बीच का ये कनेक्टिंग लिंक बन गया, ठीक है। ये इवॉल्व इस तरह से हुआ होगा, इसीलिए इसको कनेक्टिंग लिंक बोला जाता है बिटवीन रेप्टाइल्स एंड एव्स। और इस पे बेटा लगा लेना ट्रिपल स्टार। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आर्कियोप्टेरिक्स एक ऐसा फॉसिल हमें देखने को मिला था जिसमें हमें जो बर्ड जैसा दिखा था लेकिन उसमें बहुत सारे रेप्टिलियन फीचर्स अवेलेबल थे, इसीलिए इसको कनेक्टिंग लिंक बोला जाता है रेप्टाइल्स और एव्स यानी कि बर्ड्स के बीच में, ठीक है। ये यहाँ पे कंप्लीट हो गया, ये क्लियर हो जाना चाहिए। हम लोगों ने फॉसिल समझा और फॉसिल्स में एक इम्पॉर्टेंट फॉसिल की यहाँ पे बात की। तो यहाँ पे हमारा बेटा टॉपिक genetics का जो है, जो सारे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट थे वो कवर अप हो जाते हैं। एक बार फटाफट से हम क्विक रिवीजन करते हैं कि हम लोगों ने क्या समझा। सबसे पहली बात, genetics होता क्या है? genetics होता है स्टडी उन सारे इनहेरिटेबल कैरेक्टरिस्टिक्स का जो कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक जा रहे हैं, उनके स्टडी को हमने बोला है genetics. जो भी वेरिएशंस आते हैं उन सब की स्टडी हम यहाँ पे करते हैं। हेरिडिटी का मतलब क्या? मतलब transfer of characters from one generation अनदर। उसके बाद में हम लोगों ने जीन्स को समझा कि जीन्स क्या होते हैं। डीएनए का वो पोर्शन, वो छोटा सा पोर्शन जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है हमारे कोई भी प्रोटीन्स बनाने के लिए या फिर दूसरे ऑर्डर्स देने के लिए, वो पोर्शन हमारा जीन होता है। उसके बाद में हम लोगों ने देखा था सर मेंडल के एक्सपेरिमेंट्स को। ग्रिगोर जोहान मेंडल जो थे उनने एक्सपेरिमेंट किया था हमारे गार्डन पी के ऊपर, ठीक है। इसीलिए इनको बोला जाता था फादर ऑफ genetics, क्योंकि इन्होंने ये बताया था कि जो इनहेरिटेंस हो रहा है वो किन लॉज के बेसिस पे हो रहा है, कौन से लॉज गवर्न करते हैं कि किस बेसिस पे हमारे कैरेक्टर्स ट्रांसफर होंगे एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन। इन्होंने किया था सबसे पहले मोनोहाइब्रिड क्रॉस। मोनोहाइब्रिड क्रॉस यानी कि सिर्फ एक ही कैरेक्टरिस्टिक को कंसिडर किया। यहाँ पे हम लोगों ने एक कैरेक्टरिस्टिक देखा तो जो कि था height of the plant ratio हम लोग देखते हैं एफ टू जनरेशन में जो कि आया था थ्री इज टू वन। हम लोगों को रेशियो याद रखना है कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस का रेशियो हमारा होता है थ्री इज टू वन। हमने जीन्स और अलील्स को देखा था कि कोई भी सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग अगर ऑर्गेनिजम्स होते हैं तो उसमें जीन जो होता है वो एज अ कॉपी जाता है, एक एक वेरिएंट जो होता है उसको हम बोलते हैं एक एक अलील, ठीक है। अब क्या होता है, एक अलील हमारा डोमिनेंट होता है, एक हमारा रिसेसिव होता है। डोमिनेंट के प्रेजेंस में रिसेसिव कभी आगे नहीं आ पाएगा, डोमिनेंस हमेशा अपना दबदबा बना के ही रखता है, ठीक है। डोमिनेंट ट्रेट्स और रिसेसिव ट्रेट्स हम लोगों ने देखे। फिर हम लोगों ने देखा था हमारा different different laws, laws of dominance देखा था। फिर हम लोगों ने देखा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, जहाँ पे जो अलील्स हैं वो गैमीट में सेपरेटली जाते हैं, ये देखा। उसके बाद में हम लोगों ने देखा था di hybrid cross. Di hybrid cross में हम लोगों ने दो कैरेक्टरिस्टिक्स के साथ में स्टडी की थी। यहाँ पे हमारा रेशियो आया था nine is to three is to three to one, कौन सी जनरेशन में, एफ टू जनरेशन में। उसके बाद में हम लोगों ने देखा था हमारा लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, यानी कि जो, जो ये दोनों कैरेक्टरिस्टिक्स हम लोगों ने साथ में पढ़े हैं ये सेपरेटली जाते हैं, कंबाइन होकर नहीं जाते हैं आगे वाली जनरेशन, सेपरेटली जाएंगे, अलग-अलग इनके नए-नए कॉम्बिनेशन। उसके बाद में हम लोगों ने देखा था हमारा नेचुरल सिलेक्शन, वेरिएशन, एवोल्यूशन के कंसेप्ट को समझा, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट की वजह से नेचुरल सिलेक्शन को समझा। एवोल्यूशन के फादर किसको बोला जाता है, सर चार्ल्स डार्विन को बोला जाता है। इन्होंने ही बुक लिखी थी ओरिजिन ऑफ स्पीशीज, जहां पे इनने थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को सबसे पहले एक्सप्लेन किया। उसके बाद में हम लोगों ने देखे थे फॉसिल्स, कि फॉसिल्स क्या होते हैं, जीवाश्म क्या होते हैं। और हम लोगों ने समझा था कुछ एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स को जो कि होमोलोगस और एनालोगस ऑर्गन्स थे। होमोलोगस ऑर्गन्स वो जिनका एक कॉमन एंसेस्टर होता है, इसीलिए उनका स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन सेम होगा, लेकिन वो अलग-अलग जगह जाकर, अलग-अलग एनवायरनमेंट्स में जाकर अलग-अलग फॉर्म में अडेप्ट कर लेते हैं और उनके फंक्शंस हो जाते हैं अलग-अलग। एग्जाम्पल्स हम ध्यान रखेंगे। फिर हम लोगों ने पढ़ा एनालोगस ऑर्गन्स को, जिनके जो फंक्शंस होते हैं वो हमारे अब जो होते हैं वो सेम हो जाते हैं, स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशंस अलग-अलग होते हैं क्योंकि एंसेस्टर्स हमारे यहाँ पे अलग हो गए। ये समझा। फॉसिल्स में हम लोगों ने एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखी थी कि ये एवोल्यूशनरी एविडेंस होते हैं और आर्कियोप्टेरिक्स को हम लोगों ने समझा था जो कि कनेक्टिंग लिंक बन गया था हमारे एव्स और रेप्टाइल्स के बीच में। देख हमें बर्ड्स जैसा रहा था लेकिन बहुत सारे फीचर्स हम लोगों को इसमें रेप्टाइल्स के मिले थे। यहाँ पे हमारा genetics वाला हेरिडिटी एवोल्यूशन वाला कंसेप्ट जो है वो कंप्लीट हो जाता है। अगली क्लास में हम लोग देखने वाले हैं ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीजेस में जो ह्यूमन हेल्थ होती है उसमें इम्यूनिटी किस तरह से काम करती है, एंटीबॉडीज एंटीजन्स क्या होते हैं और जो हमारा डिफरेंट वैक्सीनेशंस होती हैं वो किस तरह काम होती हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डिजीजेस उनके जो पॉजिटिव ऑर्गेनिजम्स हैं उन चीज़ों को हम समझेंगे। ठीक है, तब तक के लिए आप इस लेक्चर को अच्छी तरह से रिवाइज कीजिए, अपना ध्यान रखिए और मेहनत करते रहिए। वंदे मातरम।